हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Welcome to vortex story.
आज हम देखेंगे कि ऐसे व्यक्ति के बारे में जो इंडिया की रिचेस्ट लिस्ट के अंदर सिक्स नंबर पे आते हैं। आप में से बहुत जन ने उनके बारे में जानते होंगे, पर आपको आज हम उनके बारे में और डिटेल से बताएंगे। उनका नाम है Shiv Nadar, founder and CEO of HCL company. जो HCL company की शुरुआत उन्होंने 1976 के अंदर की थी, 11 अगस्त को। तो इसके चलते हम उनके फैमिली के बारे में देख लेते हैं कि इनके फैमिली के अंदर कौन-कौन है और HCL company करती क्या है। इनके फैमिली के अंदर देखो, इनकी वाइफ का नाम है किरण nadar और इनकी टोटल नेटवर्थ है वो है 16.1 बिलियन डॉलर। इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। ये इनके मेन मेन मोटिव्स थे अपनी लाइफ के अंदर और इनकी फैमिली से रिलेटेड। अब देखो HCL company करती क्या है। HCL एक सॉफ्टवेयर बेस्ड कंपनी है जो अलग-अलग प्रकार से सॉफ्टवेयर्स का निर्माण करती है, जैसे डिजिटल के लिए हो गया, मार्केटिंग के लिए हो गया, सेल्स के लिए हो गया, इन सब के लिए मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है। हार्डवेयर के फील्ड में भी HCL काम करती है और भी बहुत सारे ऐसे फील्ड्स हैं जिसके अंदर HCL काम करती है। तो अब हम स्टार्ट करेंगे इसके आगे टॉपिक में।
आइए जान लेते हैं कि shiv nadar है कौन। इनका जन्म हुआ था 18 जुलाई 1945 के अंदर तमिलनाडु में। ये HCL के संस्थापक भी है। shiv nadar एक प्रसिद्ध भारतीय IT उद्योगपति है, मतलब एक एंटरप्रेन्योर है। वे HCL और shiv nadar Foundation के संस्थापक भी और अध्यक्ष भी है। 1970 के अंदर, मतलब मिड के अंदर 1970 में HCL की उन्होंने स्थापना की और धीरे-धीरे कंपनी को हार्डवेयर से सॉफ्टवेयर की तरफ ले जाया और एक इस कंपनी को अपना बड़ा नाम दिलाया। तो बात करते हैं shiv nadar के जीवन के बारे में कि उनका जीवन किस तरीके से शुरू हुआ, कौन-कौन सी शिक्षाएं प्राप्त की। जो shiv nadar थे ना, उन्होंने कुंभकोणम के टाउन हायर सेकेंडरी स्कूल से अपनी प्रारंभिक शिक्षा की शुरुआत की और वहां पर 1955 से 1957 तक स्टडी की। इसके बाद द अमेरिकन कॉलेज मदुरै से प्री यूनिवर्सिटी की डिग्री प्राप्त की। बाद में कोयम्बटूर के पीएसजी कॉलेज से इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग की भी डिग्री प्राप्त की। इनके करियर के बारे में जान लेते हैं कि इन्होंने, इन्होंने अपनी करियर की शुरुआत किस वे के अंदर की और कब शुरुआत की, किसके साथ की और इस कंपनी का मेन उद्देश्य क्या था। तो shiv nadar ने वर्ष 1967 में पुणे स्थित कपूर इंजीनियरिंग से अपने करियर की शुरुआत की थी और लेकिन इससे संतुष्ट नहीं थे क्योंकि वो अपना व्यवसाय शुरू करने की ख्वाहिश रखते थे। वो उन्होंने अपने ही हमेशा से ये सोच रखते थे कि आ, मैं अपना बिजनेस को शुरुआत करूंगा खुद।
और इन इसी को चलते अपने इसी माइंडसेट को लेके 1976 के अंदर अपने ही सोच, अपने ही जैसे माइंडसेट वाले छह युवा इंजीनियरों के साथ उन्होंने माइक्रोकॉप्स लिमिटेड नामक की एक कंपनी बनाई जो टेली डिजिटल कैलकुलेटर बेचने का काम करती थी। और इसके बाद उन्होंने हिंदुस्तान कंप्यूटर्स लिमिटेड यानी HCL नामक कंप्यूटर बनाने वाली कंपनी की एक स्थापना की। इसके बाद उन्होंने हिंदुस्तान कंप्यूटर्स लिमिटेड नामक कंप्यूटर कंपनी की एक स्थापना की, जो जिन जिसने क्या किया कि 1982 के अंदर अपने सबसे पहले पीसी को बाजार में उतारा। और इसमें सबसे बड़ी बात HCL के लिए ये थी कि 1977 के अंदर, यानी 1977 के अंदर IBM जो है ना, उसने भारत को छोड़ा था, अपने सारा कार्यभार वो भारत को छोड़ के चला गया बाहर अपने खुद के यूएसए के अंदर, और जिससे जो है वो IT sector से एक बड़ा खालीपन महसूस हो रहा था IT sector के अंदर। तो इसका भरपूर फ़ायदा जो है वो HCL ने उठाया और इसके साथ साथ कंपनी ने अपने ग्राहकों का दिल भी जीत लिया। इसके बाद जो है वो nadar ने कभी पलटकर नहीं देखा और विदेशी ज़मीन पर भी उन्होंने खुद को स्थापित करने का सोच लिया। एक के बाद एक सफलता जो है वो उनके कदम चूमती रही और जल्द ही nadar ने अपने IT व्यवसाय में पांच कंपनियां यानी HCL technologies, HCL Component, HCL Infosystem, HCL Parat और NIIT, इन सब की स्थापना की थी। और इसके बाद क्या हुआ कि वर्ष 1980 के अंदर IT hardware बेचने के लिए जो HCL ने सिंगापुर में फोर ईस्टर कंप्यूटर्स की स्थापना के साथ अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कदम रखा और इस उद्यम के प्रथम वर्ष में लगभग 10 लाख रुपए की आमदनी हुई और जो shiv nadar है उन्होंने इस उद्यम के सबसे बड़े शेयर धारक भी बने। बाद में 1989 के अंदर HCL ने अमेरिकी कंप्यूटर हार्डवेयर मार्केट में अपने हाथ जमाने की कोशिश की और ये कोशिश असफल साबित हुई और कंपनी ने 1991 में अपने आप को पीसी व्यवसाय से बाहर कर लिया और nadar ने जॉन हॉपकिंस मेडिसिन इंटरनेशनल के साथ मिलकर एक क्लिनिक श्रृंखला HCL एविस्टास की शुरुआत की और इस अपार सफलता के साथ साथ nadar ने खुद को समाज सेवा से भी जोड़े रखा और shiv nadar फाउंडेशन की स्थापना की, जिसके जरिए जो भारतीय शैक्षणिक व्यवस्था में सुधार के साथ साथ कार्य करने लगे। और उन्होंने क्या किया, चेन्नई में एसएसएन कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग की स्थापना की। हाँ, चेन्नई के अंदर उन्होंने एक कॉलेज की स्थापना की जिसका नाम था एसएसएन, जो आज देश के सर्वश्रेष्ठ जो इंजीनियरिंग कॉलेजों में से एक है। और इसके साथ साथ उन्होंने उत्तर प्रदेश के ग्रेट नोएडा में shiv nadar यूनिवर्सिटी की नींव रखी, जहां अंडर ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट और प्रोफेशनल डिग्री की शिक्षा भी दी जाती है।
यूपी में यानी उत्तर प्रदेश में विद्या ज्ञान पब्लिक स्कूल का निर्माण किया, जहां ग्रामीण जो बच्चों को मुफ्त विश्व स्तरीय शिक्षा दी जाती है। अब बात कर लेते हैं shiv nadar के कुछ पुरस्कारों के बारे में, उन्हें किस किन सम्मानों से सम्मानित किया गया। 1995 के अंदर डाटा क्वेस्ट ने उन्हें IT man of the year चुना। 2005 के अंदर प्रधानमंत्री ने उन्हें सीएनबीसी बिजनेस एक्सीलेंस पुरस्कार से नवाजा। 2006 के अंदर ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन ने मानद फेलोशिप से सम्मानित किया। 2007 के अंदर जो मद्रास यूनिवर्सिटी है ना, उन्होंने सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देने के लिए उनके योगदान के लिए उन्हें डॉक्टरेट की डिग्री से सम्मानित किया। 2007 के अंदर अर्नेस्ट एंड यंग ने उन्हें entrepreneur of the year 2007 से नवाजा। 2008 के अंदर आईटी ट्रेंड एंड इंडस्ट्री सहित जन सेवा क्षेत्र में उनके योगदान के लिए उन्हें वर्ष 2008 में उन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। और 2009 के अंदर फोर्ब्स मैगजीन ने एशिया पैसिफिक रीजन के 48 हीरोज ऑफ फिलैंथ्रोपी में शामिल किया गया। 2010 के अंदर Data Quest life time achievement award से सम्मानित किया गया। और आज जो shiv nadar है ना, वो आईआईटी कानपुर के अंदर अध्यक्ष के रूप में है।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको सब्सक्राइब कीजिए। हम आगे भी आपको ऐसी वीडियो बनाते रहेंगे और लेटेस्ट अपडेट आपको देते रहेंगे on a failed startup, startups, entrepreneur effects and much more. Just subscribe our channel and click the bell icon.